अरुण जेटली एक जिम्मेदार पद पर बैठे हुए हैं और वो इस तरह का बयान दे रहे हैं। राजनीति से जोड़कर कहा जा रहा है कि नाम उजागर कर देंगे तो शर्मसार Congress हो जाएगी। इस तरह का बयान भी शायद उन्हें नहीं देना चाहिए।
देखिए, वो उनके अपने व्यक्तिगत
जी।
स्टेटमेंट्स हैं, ना तो मैं पार्टी स्पोक्स पर्सन हूँ, I come here as a lawyer, तो क्या उनका हुआ या नहीं हुआ वो एक अलग चीज़ है। लेकिन हाँ, ये एक ज़रूर बात आएगी कि सिलेक्टिव नेम्स आपने डिस्क्लोज किए या फिर मॉडिफिकेशन ऑफ द ऑर्डर, ये कहीं ना कहीं त्रुटि है।
जी।
एरर के लिए हम सरकार की नीयत पे सवाल उठाएँ, शायद ये बात सही नहीं होगी कि क्या सरकार सही दिशा में काम कर रही है या जो एसआईटी गठित की गई है सुप्रीम कोर्ट की द्वारा जून 2014 में, क्या उसमें सरकार की इंटरफेरेंस हो रही है या सरकार उसमें दबाव डाल रही है?
जी। जी।
ये महत्वपूर्ण मुद्दे हैं। क्या एसआईटी निष्पक्ष रूप से किसी इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी की add
To the, to the uh, finance ministry or to the attorney general.
Thank you sir, thank you very much.
वरिष्ठ वकील राम जेठमलानी वो कुछ कह रहे थे, हालाँकि हम वो नहीं सुन पाए हैं, लेकिन उन्होंने भी इस मुद्दे को जोर शोर के साथ उठाया है और ऐसी बात नहीं, अभी उन्होंने यूपीए के शासनकाल में भी इस मुद्दे को उठाया है। और विकास जी, कहा तो ये भी जा रहा था कि एक पार्टी के, पार्टी की तरफ से, पार्टी की तरह भी उन्हें पेश किया जा सकता है, जिस तरह से वो इस मुद्दे को उठा रहे हैं और देश के एक वो नागरिक हैं, वित्त मंत्री से जिस तरह से वो सवाल पूछ रहे हैं।
2011 का ऑर्डर है, ये राम जेठमलानी जी की द्वारा डाली हुई पिटिशन का ही है।
जी।
Can't investigate. In fact, uh, whatever work of investigation they are doing is contrary to the judgment. Investigation is not to be left to, to these, to these officers of the government. It has to be done by the SIT. And
Do you feel it's a positive development? It will bring big change.
it is a, it is a very great development, and now they have realized that they have been on the wrong track. That's why they withdrew their application.
Sir, how will, how will all this change the investigation now?
Beta, now you, you wait, I will write something. Uh, uh, come and take, talk to me a little later. I'll reduce my thoughts to writing.
कितना,
तो राम जेठमलानी जी ये कह रहे हैं कि मामला अभी कोर्ट पर, इस पे ज़्यादा कुछ बोलना अभी ठीक नहीं होगा क्योंकि मामला अभी चल रहा है, उसकी जांच होगी। एसआईटी को ये जिम्मेदारी सौंपी गई है।
कि सरकार अब इस समय जब एसआईटी
उन्होंने समझा है कि हम जो कर रहे हैं वो गलत है, नहीं तो आए क्यों ये दरखास्त करना, दो, दो दिन आर्ग्यूमेंट किया है, आखिर उसके बाद विथड्रॉ कर दिया उन्होंने।
कितना पॉजिटिव चेंज मानते हैं इसे सर?
क्या करते हो?
सर, कितना पॉजिटिव चेंज मानते हैं इसे?
बहुत बहुत अच्छा चेंज मानता हूँ, मगर ये चेंज सरकार की नहीं है, सुप्रीम कोर्ट का ग्लोरी है। This is not a credit to the, to the finance ministry और टू द अटॉर्नी जनरल।
तो चलिए, ये बात साफ कह रहे हैं वो कि ये कोई सरकार की उपलब्धि नहीं है, सरकार की इसमें सराहना नहीं की जानी चाहिए। सुप्रीम कोर्ट ने ये सख्त कदम उठाया है और इसके चलते अब इस मामले की पूरी जाँच कराई जाएगी। पूर्व आईपीएस अधिकारी किरण बेदी ने क्या कुछ कहा है इस पर, आइए आपको ये भी सुनाते हैं।
ये जो लिस्ट है ये अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया और स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम जो दो रिटायर्ड सुप्रीम कोर्ट जजेस की प्रधानगी में तफ्तीश कर रही है इसी लिस्ट पर। अब इस लिस्ट को लेने से ये हुआ कि अब सिलेक्टिव नाम सरकार रिलीज नहीं कर सकती, जो कि मैं समझती हूँ ये गलती हुई, क्योंकि सिलेक्टिव नाम नहीं, या तो आप सारी लिस्ट करें या सिलेक्टिव नाम। लेकिन सरकार का ये कहना था कि जो तफ्तीश कर रहे हैं, जो तफ्तीश हो रही है वो हम रिलीज कर सकते हैं। तो उनका अपना पॉइंट है, मेरा, मैं ये वकील नहीं हूं इसलिए मैं जज नहीं कर सकती, लेकिन मैं ये कह सकती हूँ कि अब ये जो फाइनल लिस्ट है, अब कब किसके नाम रिलीज होने हैं, ये फैसला स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम जो दो फॉर्मर सुप्रीम कोर्ट जजेस की प्रधानगी में है और सुप्रीम कोर्ट, चार हफ्तों की बात है, अब पता चल जाएगा कि कौन लोग जिन्होंने गैर कानूनी अकाउंट्स बाहर के बैंकों में खोले हुए थे।
सबके नाम सार्वजनिक होने चाहिए। ये लोग देश के जितना पैसा इन लोगों ने विदेशों में जमा किया था, अगर इसको पकड़ा जाए और उस पर टैक्स लिया जाए, मुझे लगता है बहुत सारे स्कूल, बहुत सारे अस्पताल, बहुत सारे पुल बनवाए जा सकते हैं उससे।
तो चलिए, बहुत लंबा जब इंतजार किया है तो चार हफ्तों का इंतजार और सही, ये कहना है किरण बेदी का। और उनका ये कहना है कि अब मामला जब कोर्ट में है तो इस पर कोई प्रतिक्रिया भी नहीं देनी चाहिए। वैदिक जी, सवाल यही उठता है कि भले ही सरकार
भ्रष्टाचारी, काला धन के विदेश में ले जाने वाले राजनीतिज्ञ हों, चाहे वो अफसरशाही के लोग हों या उसके साथ चाहे वो कारोबारी हों, पूंजीपति हों, वो सबको वो बचाना चाहते हैं। और यही कारण है जो मोदी और BJP काला धन के बारे में वो विदेश में से देश में ले आने के बारे में प्रचार में वादे किए, उन्हें मैं देखता हूं कि वो अभी बात कहते हैं नहीं करेंगे। और सुप्रीम कोर्ट ने ये कड़ा रुख अपनाया है, इसका मैं स्वागत करता हूं। और सरकार को बाध्य किया जाएगा कि जनता को जानने का हक है कि देश के पैसा और गलत तरीके से विदेश ले जाकर रखा गया जो हमारे देश के विकास में काम में आएँगे, उसको बचाने के लिए इतने कोशिश क्यों है? क्योंकि काला धन चुनाव में एक बहुत बड़ा रोल अपनाता है, चुनाव के खर्चे के लिए, इन तमाम राजनीतिक दलों के लिए। इसलिए मैं समझता हूं कि ये बाध्य किया है सुप्रीम कोर्ट ने और सरकार को रुख अपनाना ही पड़ेगा और सरकार के ऊपर ये अंकुश लगाते रहना पड़ेगा, वरना वो कहीं ना कहीं कुछ ऐसे फिक्र में रहेंगे कि इसको किस तरह से दबाया जाए।
मालदा में बीरभूम में जो एक के बाद एक वारदात हो रहे हैं, बीरभूम में देखा किस तरह क्लैश हुआ, मालदा में भी।
तो मोहम्मद सलीम साहब को आपने सुना, उनका ये कहना है कि मामला अब कोर्ट में पहुँच गया है और सरकार कहीं इस मामले को प्रभावित नहीं कर देती और इसके लिए ये अच्छी बात है कि ये मामला सुप्रीम कोर्ट में ही सुलझाया जाएगा। वैदिक जी, एक ये कड़ी भी देखी जा रही थी, इसी कड़ी को भी जोड़ा जा रहा था, कहीं ये मामला प्रभावित ना हो जाए अगर सरकार अपने हाथ में रहती, लेकिन अब सुप्रीम कोर्ट के तहत निगरानी में रहेगा यह मामला, कम से कम लोगों को ये उम्मीद हो गई है कि निष्पक्ष जाँच हो पाएगी।
सुप्रीम कोर्ट ने सारे मामले को एक राष्ट्रीय अभियान बना दिया है।
जी।
ये बहुत ही स्वागत योग्य घटना है और मैं समझता हूँ कि जेठमलानी जी जो इसका नेतृत्व कर रहे हैं, उन पर भी मेरी तरह आरोप लगाया जाता है कि वो नरेंद्र मोदी के सबसे निकट हैं। नरेंद्र मोदी को जिताने में उन्होंने ज़मीन आसमान एक कर दिया था, लेकिन देखिए राम जेठमलानी देश का काम कर रहे हैं, राष्ट्र का काम कर रहे हैं। इसीलिए मैं कहता हूँ कि सारी पार्टियों को मिलके अब सरकार का, सुप्रीम कोर्ट का और उन सब जाँच एजेंसियों का स्वागत करना चाहिए जो काले धन की खोज करना चाहते हैं और वापस लाना चाहते हैं।
जी।
अगर इसके अंदर वो कुछ कोताही करते हैं तो फिर कोई भी हो, सुप्रीम कोर्ट भी हो, कोई हो, जो कोताही करना चाहे उसको चेताना चाहिए, उस पर लगाम लगाना चाहिए और ज़रूरत पड़े तो ऐसी बहसों में टांग खिंचाई भी करना चाहिए।
जी।
लेकिन कोरी निगेटिव बात करने से देश का कोई हित होने वाला नहीं है, ये मेरा कहना है।
जी।
भाजपा के लोगों से ही मैं कहता हूँ कि सिर्फ Congress पे आरोप ही आरोप लगाएँ, इल्ज़ाम ही इल्ज़ाम लगाएँ, ये ठीक नहीं है। Congress भी अपने हिसाब से कुछ न कुछ कोशिश करती रही कि इस मामले में प्रगति हो, लेकिन दब्बू नेतृत्व था, एक बोगस लोगों को पदों पे बैठा दिया था, उनको कुछ करने की हैसियत ही नहीं थी, हिम्मत ही नहीं थी, वो क्या करते थे।
जी।
उन्होंने जितना कर दिया वही गनीमत है। अब उसको बार बार पिटाई करना, खिंचाई करना बिल्कुल अनावश्यक है मेरी राय में। आगे बढ़ना चाहिए देश को, पीछे मत घसीटिए देश को।
जी। जी प्रेमचंद जी, अब तो आप सहमत हैं इस बात से कि ठीक है मामला कोर्ट में है, कोर्ट अपनी तरह निगरानी में ये काम कर रहा है, जाँच आगे बढ़ाई जाएगी, कार्रवाई आगे बढ़ाई जाएगी। अब तो आप कहेंगे कि हाँ चलिए पहल तो हुई है।
उन वो जब सिर्फ तीन नाम जब दिए तो वही बात वो किए थे जो यूपीए की सरकार ने की, जिसके खिलाफ देश में पूरा माहौल और बड़ंगा मचा हुआ था कि जिसको हम आने के सौ दिन के अंदर पूरे काले धन को वापस ले आएँगे।
आपको रोकना चाहूँगी प्रेमचंद जी।
अब वो काम तो वो कर नहीं पा रहे हैं। अब किस लिए ये हुआ इसका भी स्पष्टीकरण चाहिए और पार्लियामेंट में हम पूछेंगे जरूर कि पहले आप तीन नाम देते हो, आज कुछ सौ हाँ, या जितने भी आज दिए हैं वो देते हो। अगर सुप्रीम कोर्ट के के दबाव के चलते हुए अगर आपको ये काम पड़ रहा ये काम करना पड़ रहा है तो ये पहले ही क्यों नहीं किया? आप ही की वादा, आप ही का वादा था कि देश को कि ये, ये हम करेंगे, काला धन को जो है वापस लाएँगे। तो सुप्रीम कोर्ट के दबाव के अंदर आकर ये निर्णय जो ले रही है सरकार, ये उसी तरीके की रुझान है जो आखिरी दो साल में मनमोहन सिंह साहब की सरकार ने दिखाई। वो दस साल के समय में आखिरी दो साल उनको सुप्रीम कोर्ट के दबाव में आकर कई कुछ करना पड़ा, कोयले की जाँच की बात हो या आपकी टू जी का बात हो, ये सब। अब वो शुरुआत में ही ये बात हो इस सरकार के साथ, तो ये बताता है कि ये सरकार की क्या है नीति की बात छोड़िए, उनकी जो रुझान क्या है वो स्पष्ट रूप से नजर आ रहा है। अब मार्च के अंदर ये पूरा प्रोब को खत्म करने का आदेश भी दिया हुआ है, अब इसको पूरा करना है। वो नवंबर में फिर एक स्टेटस रिपोर्ट देनी है कोर्ट के मुताबिक। अब इसके अंदर इस दबाव के चलते हुए एटलीस्ट देश के सामने ये सच्चाई तो आए। हाँ, ये अच्छी बात है। और हम चाहते हैं कि अगर वो अपने चुनाव के अंदर जो वादे किए हैं उसको लागू करना चाहते हैं तो सबसे पहले बताइए उनके हाथ में किन किन के नाम हैं और कितना धन जो है वो विदेश में, जो देश से लूटा गया वो विदेश में जमा, और सबसे बड़ी बात उसको वापस लाने का क्या योजना है और वापस लाकर अपने देश की जनता के हितों के लिए उसको अपनी विकास की ओर इस्तेमाल करने का क्या योजना।
Do you think it will bring a hope of justice after Supreme Court after pressure on the UPA, on the NDA government? In fact, government submitted the 627 names finally after Supreme.
तो सीताराम येचुरी को आप सुन रहे थे, जिनका ये कहना है कि उन्हें तो संसद में क्या मुद्दा उठाना है, सरकार को किस तरह से घेरना है, उन्हें तो ये मुद्दा भी मिल गया है। वैदिक जी, मार्च 2015 तक का कहा जा रहा है, तब तक ये जाँच पूरी कर ली जानी चाहिए। आपको नहीं लगता कि वक्त ज़्यादा दे दिया गया है? क्योंकि जब नामों का नाम कोर्ट के सामने आ गए हैं, अब तो सिर्फ संधि पर ही चर्चा की जाएगी, पैसा कैसे वापस आएगा इस पर ही चर्चा की जानी है। इसी से हम भी हमारी चर्चा को आगे बढ़ाएंगे। वक्त यहाँ पर एक छोटे से ब्रेक का है, जल्द हाजिर होते हैं।